हलो स्टूडेंस तो आज के हमारे वीडियो के अंदर हम करेंगे चाप्टर नमबर 6 क्लास 10 का दो हंड्रेड ड्रेसेज पार्ट 2 फिफ्ट जो चाप्टर है वो इसका पार्ट 1 है स्टोरी बताई थी इसके अंदर स्टोरी बताई थी जैसा पिछले वीडियो में देखा क्या होता है एक वैंडा नाम की लड़की होती है जो की बहुत ज़ादा शाय नेचर की होती है किसी से स्कूल में बात नहीं करती, बिल्कुल पीछे वाली बेंच पर जाकर बैठती है उसके dressing sense के बार में बताया है कि सिर्फ वो एक ही blue color की faded dress पहन कर आती है और हमेशा उसके जो shoes होते हैं वो mud में मतलब गंदे हुए रखते हैं तो ये सब चीजे सबसे पहले बताई गई, साथ में क्या बताया गया कि Peggy और Maddy दो characters होते हैं कौन से? Peggy और Maddy ये जो दोनो characters हैं, ये दोनों होती है best friends और ये दोनों हमेशा Wanda को tease करती है basically tease तो Peggy ही करती है, Maddy सिर्फ उसके साथ होती है Peggy जो है वो है rich और Maddy जो है वो है poor, मतलब की वो Wanda की ही तरह है तो Maddy जो है वो कभी भी tease नहीं करती, सिर्फ और सिर्फ Peggy के साथ में खड़ी होती है जब भी उसको परिशान कर रही होती है दूसरी चीज ये है कि वो कभी Peggy को रोकती भी नहीं है क्यों नहीं रोकती क्योंकि उसे इस चीज का डर लगता है कि कहीं जो next target है वो Wanda ना रहे और Maddy खुद बन जाए तो ये चीज वहाँ पर हमें दिखाई गई है at the end धीरे धीरे जब chapter चल रहा होता है story की अंदर end में क्या होता है कि 3-4 दिन से जो Wanda है वो absent होती है उसकी absence किसी को भी नजर नहीं आती क्योंकि usually उसका कोई दोस्त नहीं होता लोग बग उससे बात करते भी है तो सिर्फ इसी लिए करते हैं कि उसको tease करने के लिए to make fun of her इसलिए उससे बात की जाती है दूसरी चीज क्या है दो-तिन दिन से Monday, Tuesday, Wednesday, तीन दिन हो गए कोई भी कोज कपर नहीं है Wanda की अब drawing contest होता है हमने देखा था पिछले वाले chapter में तो अगले दिन जब सब बच्चे क्लास में आते हैं जो जिन results अनाउंस होने होते हैं तो पूरी क्लास के अंदर hundred sketches लगे होते हैं different different dresses जो हैं वो उन पर बनाई गई होती हैं तो आपने देखा होगा कि हमेशा जब भी पेगी और मैडी उसको परिशान कर रहे होते हैं तो वो उससे एक सवाल करते हैं कि तुम्हारे पास कितनी dresses हैं और वो उसका जवाब देती है कि मेरे पास hundred dresses हैं जिसका मतलब पेगी और मैडी को end में समझ में आता है जब वो वो सारे sketches जो वहाँ पर लगे हो दे हैं classroom के अंदर उन्हें देखती हैं क्लिया ये बात हमें यहाँ तक समझ में आ गई अब क्या होता है आगे की story क्या है जो Wanda है वो school क्यों नहीं आ रही है उसका reason क्या है क्या उन्होंने जो city है वो छोड़ दी है या फिर उसके साथ कुछ और problem हुई है ये हम इसके second part के अंदर देखेंगे clear अब हमारी second part की summary start करते है the teacher makes the classroom fully attentive before reading out the letter written by Wanda's father मतलब की Miss Mason जो है उनके पास एक letter आया है और वो letter लिखा है Wanda के पापा ने और उस letter में उन्होंने क्या लिख के भेजा है कि Wanda और Jack जो उसका भाई है वो दोनों school से absent क्यों है तो वो उसमें लिखते हैं कि वो school इसलिए नहीं आ रहे है उनकी खुद की भलाई के लिए क्योंकि जिस तरीके का behavior उनके दोनों बच्चों के साथ किया ज़ा रहा था वो totally unacceptable था प्रैंक्स करते थे टीज करते थे परिशान करते थे कोई friends नहीं थे तो अपनी पढ़ाई पर भी साथी साथ ध्यान बच्चे नहीं दे पा रहे थे The Petronski family decides to settle in a big city जो Petronski family है उन्होंने क्या decide कि हम सभी लोग जाकर अब city में जो है shift हो जाएंगे क्योंकि यहाँ पर जिस तरीके का हम क्या देखते हैं social हमारे साथ हो रहा है लोग अच्छे से treat नहीं कर रहे हैं यह चीज़ city में नहीं होगी क्यों? क्योंकि उनके नाम का मजाक उड़ाया जाता था वो polish girl थी तो उसका जो नाम था वो अलग था American बच्चों के नाम से उन्हें बहुत funny लगता था American बच्चों को उसका नाम जिसका वो मजाक उड़ाते थे तो उसके father लिखके भेशते हैं कि city में बहुत सारे ऐसे नाम होंगे जो की funny होंगे तो वहाँ पर ये जो problem है मेरे बच्चों को नहीं आएगी इसलिए वो लोग city की तरफ shift कर जाते हैं ठीक है तो उन्होंने यह यहाँ पर बोला कि हम big city में shift हो रहे हैं क्योंकि वहाँ पर मेरे बच्चों को suffer करना नहीं पड़ेगा और उनके साथ नहीं फ्रैंक्स किये जाएंगे उनके classmates के द्वारा clear? तो Miss Mason को ये बात Wanda के father के letter के थूँ पता चलती है कि कि किस तरीके का behavior Wanda के साथ class के बच्चों ने किया तो इस बात पर Miss Mason जो है वो बहुत बदलब कि गुसा हो जाती है और upset भी हो जाती है क्यों गुसा और upset होती है क्योंकि उन्हें लगता है कि ये बच्चे हैं जो इन्हें मैं ही पढ़ा रही हूँ educate कर रही हूँ मेरी ही class में एक बच्चा ऐसा था Wanda ऐसी थी जो इतना सब कुछ उसके साथ हो रहा था जिससे Miss Mason जो है वो उन्हें नहीं पता था उनकी knowledge में वो चीज नहीं थी वो अंजान थी उस चीज से तो उन्हें उस चीज पर गुसा रहा था बच्चो पर और वो upset भी थी कि Wanda चली गई है ये सब जेल कर और यहां से city को छोड़ कर मतलब किस level का उन्होंने परिशान के होगा क्योंकि family को इतना बड़ा decision लेना पड़ा तो ये सब चीजे Miss Mason के as a teacher दिमाग में चल रही थी The whole class along with the teacher got shocked Teacher के साथ-साथ पूरी class जो है वो भी shock में आ गई क्योंकि जो बच्चे थे वो कोई भी ऐसा harm नहीं पहुचाना चाहते थे उसको वो सिर्फ उसका मजाख उड़ाते थे किस वज़े से क्योंकि उसकी जो statements है Wanda की जो statements होती थी वो हमेशा contradict करती थी उससे कोई भी पूछता था कि तुम्हारे पास कितनी dresses है तो वो बोलती थी कि मेरे पास 100 dresses है जबकि वो सिर्फ एक blue color की faded dress पहन कर ही आया करती थी हमेशा तो बच्चे कहते थी फिर इस बात पर बच्चे मजाख उड़ाते थे कि यह 100 dresses भोलती है अगर इसके पास पूरा भरा हुआ closet है dresses का तो यह सिर्फ एकी dress पहन कर क्यों आती है जिस पर भी आयन नहीं हो रखा होता है मतलब pressed नहीं होती है उसकी वो dress ठीक है तो poor girl वो यहाँ पर बताई ही गई है यहाँ पर इसी वज़े से उसका मजाख उड़ाया जाता था कि वो ऐसे statements देती थी तो बच्चे उससे पूछते थी अच्छा चलो बताओ की ना कैसी दिखते है तुम्हारी dresses तो वो मकाइद उन dresses को explain भी करती थी कि इस तरीके की dresses है flower है यह है वो है green color की है red color की है सब कुछ वो उन्हें आराम से बताती थी जब वो पूछती थी कितने shoes हैं तुम्हारे पास तो वो भी वो बताती थी कि 60 pair of shoes है तो यही सब चीजे थी जिसका बच्चे उनका मजाग उडाते थे अब बच्चे शौक हो गए थे कि वो city छोड़कर ही चली गई है सिर्फ इस कारण से दूसरी चीज़ों नहीं यह लग रही थी कि वो इतनी ज़ादा talented थी जिसका हमें नहीं पता था वो winner घोशित होती है उसको winner announce करती है teacher कि जो इस drawing competition की winner है वो वैंडा है girls के अंदर अब पूरी class जो है वो एकदम शौक में चली गई कि अरे वो तो यहां से चली गई with the content of the letter sent by Mr. Petronski उसके Petronski ने मतला पापा ने जो भी लिखा था उससे उन बच्चों को बहुत ज़ादा शौक लगा कि जो reason था इसके पीछे वो यह था कि बच्चों ने उसे बहुत ज़ादा परिशान किया, प्रांक किया, टीज किया यह वाला reason उसका था the entire class got tensed पूरी class एकदम से tension में आ जाती है and they felt bad about Wanda और उन्हें Wanda के लिए बुरा लगने लग जाता है all of a sudden क्योंकि किसी की उससे ऐसी कोई personal दुश्मनी नहीं थी कोई उसका दोस नहीं था क्योंकि वो किसी से जादा बात नहीं करती थी शाय किसम की लड़की थी कोई उससे कुछ पूछता भी था तो वो ऐसे जवाब देती थी जिसकी वज़ासे पीछे से बच्चे उसके उसके उपर हसते थे तो एक तरीके से ये अच्छा behavior नहीं है पर हम क्याशकते हैं कि बच्चपने में उन लोगों ने ये काम किया जिससे वो अन्जान थे कि वो किसी को किसी तरीके की हानी पहुचा रहे हैं clear, Maddy could not concentrate अब इन दोर इन सभी चीज़ों का जैसे उन्हें पता चला कि वो सिटी छोड़ कर जा रहे हैं तो Maddy के उपर इस चीज़ का बहुत बुरा असर पड़ा वो बहुत जादा guilt के अंदर चली जाती है कि क्यूं उसने ऐसा होने दिया क्यूं ये दोनों जब खड़े होकर उसका मजाग उड़ा रहे होते थे मतलब वो और Peggy जो है जब वहाँ पर खड़े होते थे और Wanda होती थी तो Peggy जब उसका मजाग उड़ा रहे होती थे क्यूं मैंने उसे कभी नहीं रोका इसके बीचे एक reason ये था क्यूंकि वो डरती थी कि कहीं जो target है वो Wanda ना होकर वो खुद ना बन जाए क्योंकि वो भी एक poor girl ही थी इतनी जादा rich family से वो belong नहीं करती थी अब वो चीज़ उसको बहुत जादा परिशान कर रही थी और अपनी पढ़ाई पर वो ध्यान नहीं दे पारी थी उसे पता था कि वो गलत कर रही है पेगी उसकी दोस्त है best friend है उसे लगा मेरी friendship तूट जाएगी मुझे target बना लेंगे इन सभी कारणों से उसने कभी भी नहीं बोला बट ये reason जो अब उसे लग रहा था कि उसने ऐसा क्यों किया उसने क्यों नहीं बोला अगर उसने बोला ह तो उसे यहीं लग रहा था कि उसने क्यों कभी भी वो जो पेगी है उसको नहीं रोका वैंडा का मज़ाग उडाने से next देखते हैं she wanted to meet Wanda अब वो Wanda से मिलना चाती थी क्यों मिलना चाती थी apologize करने के लिए और उसे यह बताने के लिए कि वो contest जीच चुकी है she made up her mind to go to her house and tell her that she has won the prize तो उसने सोजा कि वो उसके घर तक जाएगी और उसे बताएगी कि वो contest जीच चुकी है when the school was over Peggy and Maddy went to Bogging Heights अब दोनों कोई पुरा लग रहा था तो दोनों जनों ने decide कि अब वो कहां जाएगी उनके घर तक जाएगी Wanda के Bogging Heights तक जाएगी और वहाँ जाके उसे यह बात बताएगे कि वो contest जीच चुकी है दोनों class के बाद जाते हैं both the girls found a house दोनों लड़कियों को उसका घर तो मिल जाता है but they could not meet her as they had already left the place पर वो से मिल नहीं पाते हैं क्योंकि वो लोग शेहर चोड़ कर जा चुके होते हैं किसी दूसरी city में settle होने के लिए बागिंग हाइज चोड़ कर वो लोग जा चुके होते हैं वो जैसे ही उसका घर देखते हैं उन्हें एकदम से वैंडा की याद आती है क्यों? क्योंकि उसके घर का कलर भी ब्लू होता है और वैंडा भी हमेशा ब्लू कलर की ही dress पहन कर आती है जैसे वैंडा की dress इतनी जादा मतलब की हम कह सकते हैं की अच्छी नहीं दिखती थी बट वो हमेशा प्रॉपरली ड्रेस होती थी साफ सुत्री होती थी तो उसका घर भी जो है वो इतना आलिशान बंगला नहीं था पर वो जैसा भी था बहुत जादा neat clean था पैगी ट्राइट टू डिफेंड हर बिहेवियर बट मैडी इस नौट सैटिसफाइड पैगी ने क्या करा कि अपने आपको ऐसे बोल बोल कि कभी भी मतलब कि मैंने उसका मजाग क्यों उड़ाया मैं उससे पूछती थी कितनी ड्रेसेज हैं तो वो ऐसे जवाब देती थी हमने मजाग उड़ाया कि ऐसा नहीं है contradictory statements होती थी तो ये कह कह कि वो अपने आपको समझा लेती है self satisfaction वो obtain कर लेती है पर कहीं न कहीं जो मैडी है उसे ये satisfaction नहीं मिलता वो हमेशा मतलब पढ़ाई पर बिल्कुल ध्यान नहीं दे पाती रोती है और अपने आप पे बहुत ज़्यादा coward फील करती है guilt फील करती है on Saturday both Peggy and Maddie wrote a letter to Vanda telling her she had won the contest तो अब Saturday के दिन दोनों ने क्या किया एक letter लिखा उनोंने सोचा कि अब और कुछ तो कर नहीं पा रहे हैं तो एक letter ही लिख देते हैं जिसमें वो उसे बताएंगे कि वो जो contest है वो जीच चुकी है मतलब एक तरीके से वो उसे contact करना चाते थे ये जानने के लिए कि शायद अब वो जिस नई जगा गई है वहां का महौल कैसा है तो वो ये सब चीजे भी उससे पूछते हैं letter के अंदर कि जहां तुम गई हो मतलब कि वहां तुम्हारे नए teacher कैसी है नए महौल कैसा है ये no answer from Wanda, बहुत दीन बीद गए लेकिन Wanda की तरफ से Peggy और Maddy को कोई भी जवाब नहीं आया, it was Christmas time, अब आता है Christmas का महीना, when Miss Mason received a letter from Wanda, अब Miss Mason को एक letter मिलता है Wanda की तरफ से, मतलब finally एक reply आता है, Wanda had written a letter that the girls could keep those hundred dresses because in her new house she had hundred new ones, और उसके अंदर Wanda ने लिखा होता है कि वो जो hundred dresses हैं वो लड़कियां रख सकती हैं क्योंकि उसके नए घर में उसके पास और hundred dresses हैं, वो लड़की इतनी जादा talented होती हैं कि जितने भी sketches उसने बनाए होते हैं, कोई भी design जो है वो repeat नहीं होता सब अलग-अलग designs होते हैं और उसने वहाँ जाके hundred designs और बना लिये, clear? तो वो यही कहती है कि वो जो dresses बना के गई वो लोग रख सकते हैं, मैंने अपने hundred और dresses जो हैं वो बना लिये हैं, यहाँ पर मेरे पास और hundred dresses हैं, शी हैड गिफ्टेट स्पेशल ड्रॉइंग टो इसी dress का description वो देती थी, वहाँ पर वो dresses भी उन्हों ने देखी, तो उसने dresses क्या करी, पैगी और मैडी को gift भी कर दी, अब उन dresses में थी एक खासियत, वो खासियत क्या थी? Maddie ने जब उस dress को बहुत ध्यान से देखा, तो उसने देखा, कि उसमें जो face है, वो उसकी तरह दिखता है, अब यह देखियों से बहुत जादर shock लगा, तो उसने सोचा, कि मैं Maddie के पास, पैगी के पास जाती हूँ, क्या उसको जो dress मिली है, उसको जो dress gift की गई है, उसमें भी सेम चीज होती है, she made up her mind to go to her house and tell her that found the face and head of the drawing looked like their face and head, तो वसकी घर जाती है, उसे यही बताने के लिए जाती है, कि देखो यह जो dress हमें दी है, वो हमारे जैसे ही दिखती है, मतलब उसमें जो face है, वो हमारे जैसे है, वो हमारे लिए ही बनाई गई, clear, तो इस बात से ज satisfaction मिल जाता है, कि देखो, वो हमसे hate नहीं करती थी, जब ही उसने हमारा face यूज किया है, इन drawings में हमारा जो face है, वो हमें दिखाई, दे रहा है, और वो इस तरीके के उल्टे सीधे बहाने लगाके, अपने आपको console कर लिती, कि भाई, मेरी गलती नहीं थी, मैंने उसे ऐसे tease नहीं किया, कि उसे ये शहर छोड़कर जाना पड़े, कही ना कही अंदर ये अंदर उसे पता भी था, पर Maddy में और Peggy के character में बहुत जादा difference दिखाया गया है, और end आते story का, उनमें changes भी बहुत जारा, बहुत सारे changes जो हैं हमें देखने को मिलते हैं, Peggy consoled herself, Peggy तो अपने faces की dress बनाई है, मतलब dress में जो face यूज़ किये है, sketches के अंदर, उसमें हमारी शकल हमें दिखाई दे रही है, ये कहके वो अपने आपको console कर लेती है, और वापिस से उसकी normal life शुरू हो जाती है, पर कहीं ना कहीं Maddy के दिमाग पर इस चीज़ का बहुत गंदा असर पड़ता बट ये change हमने Maddy के अंदर देखा, कि उसने जब वो अपने आपको coward feel कर रही थी और ये guilt के अंदर थी, उससे बाहर निकलने के लिए उसने अपने अंदर एक change लाया, कि ये जो गलत चीज़ हो रही है, इसके खिलाफ वो हमेशा बोलेगी, चाहे वो Peggy ही क्यों ना हो, चाह हाँ समझ गई मैं, वो करती थी और एकदम से उसके आंखों से आसु आने लग जाते है, emotional जाती है, क्योंकि उसे वो चीज़ हांट कर रही होती है, that time came every time, tears, that came every time, she thought of Vanda Patronski, और आसु हमेशा Maddy के आंखों में आ जाते थे, जब भी वो Vanda Patronski के बारे में सोचा करती थी, त उसने गलत के खिलाफ बोलना सीखा, इस incidence के बाद में, clear, तो यहाँ पर यह chapter खतम होता है, अब अब कुछ important questions देख लेते हैं, what did Mr. Patronski's letter say, Mr. Patronski ने जो letter लिखा था, उसमें उन्होंने क्या कहा था, तो पूरी class को Vanda के absence के बारे में Mr. Patronski के letter से ही पता चला, Miss Mason को भी उनके letter से ही पता चला, कि अब वो लोग जो है, bogging heights छोड़ कर, city की तरफ shift हो रहे हैं, और वो वहाँ क्यों shift हो रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर उनके बच्चियों के साथ जो है, विभार अच्छा नहीं किय जारा, prank किये जाते हैं, tease किया जाता है, जिसके उपर, मतलब जिसका उनके उपर बहुत जादा बुरा प्रभाव पढ़ रहा है, clear, उनके standard की वज़े से, just because they are poor and just because they are very shy, वो कुछ बोलते नहीं है, वो polish girl है, उसका नाम थोड़ा सा different है, इसकी वज़े से उसके साथ ऐसा treatment जो है वो बाकी बच्चे कर रहे हैं, तो वो उसके फादर को बिलकुल भी मन्जूर नहीं था और उन्होंने वहाँ से shift कर लिया, यह कहकर कि यहाँ पर ऐसे और बहुत लोग होंगे, जुनके नाम बहुत अजीब होंगे, तो यहाँ पर उनका ऐसे मजाख नहीं उड़ाया जाएगा, is Miss Mason angry with the class or is she unhappy and upset, क्या जो Miss Mason थी वो गुसा थी क्लास से या फिर वो upset थी, तो हम दोनों ही चीज़ कह सकते हैं, angry इसलिए थी कि उन्हें यह लग रहा था कि मैं जिन बच्चों को पढ़ा रही हूं, मतलब मेरी मौजूदगी में इतनी सब चीज़ें हो रही थी औ और उन्हें इस चीज़ की बारे में नहीं पता था और यह इस हद तक पहुँच गई कि बैंडा को स्कूल चोड़ कर जाना पड़ा, वो उन्हें गुसा आ रहा था, दूसरा वो upset इस वज़े से थी कि जो वो मतलब education प्रोवाइट करवा रही है, क्या वो इस तरीके की है, या क्यों उन्हें इस चीज़ के बारे में नहीं पता था, कि बैंडा जो है वो इन सब चीज़ों से जूज रही है और उन्हीं के क्लास के बच्चों ने ऐसा व्यभार उसके साथ किया है, clear, how does Maddy feel after listening to the note from Vanda's father, Maddy को कैसा feel हो रहा था जब note पढ़ा गया क्लास के सामने, जो जलत किया कि Peggy के साथ खड़ी रहती थी, बेशक कुछ नहीं बोला पर कभी भी Peggy को रोका भी नहीं, ठीक है, तो उसे बहुत जादा बुरा फील हो रहा था, उसको haunted फील हो रहा था, अपनी study पे concentrate नहीं कर पा रही थी, और यूनो बहुत जादा उससे मतलब पश्चाता आ बिल्कुल नहीं होने देगी, अब इसका अंसर आपको हमें comment section में बताना है कि जो लड़कियां है, उन्होंने वैंडा को जो letter लिखा, उस letter के अंदर उन्होंने क्या लिखा, एक चीज मैं आपको बताती हूँ कि उन्होंने लिखा था, कि वो contest जीत कही है, जो drawing contest हुआ था, बागी की सारी चीजें आप हमें comment section के अंदर बताएंगे कि पेगी और मैडी ने वैंडा को letter के अंदर क्या लिखा था, आगे आने वाली वीडियो में हम next chapters करेंगे, इसके लिए आप हमारा चैनल जरूर subscribe करें ताकि time to time सारी वीडियो आपको मिल सके, thank you